झारखंड बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी इस वक्त मेरे साथ मौजूद है। सर, चाहे सीएए की बात हो या फिर एनआरसी की या फिर घुसपैठ का मामला हो, आपको देखा गया है आप इन तमाम मामलों पर बोलते हुए नजर आते हैं। फिलहाल अगर वर्तमान के हालात की बात करूं तो hemant soren के राज में Jharkhand की हालात इस वक्त क्या है?
देखिए, Jharkhand की हालत तो बहुत ही ख़राब है। जिस दिन से hemant soren राज्य के मुख्यमंत्री बना है उसी दिन से कानून व्यवस्था भी बिगड़ी है, करप्शन भी उसी दिन से राज्य में और फैलते चला गया। hemant soren तो नहीं, मैं कहूँगा कि उसी दिन से Jharkhand में अगर आज सत्ता है तो पीछे से जो Jharkhand में जो लूटने वाले लोग हैं, दलाल, बिचौलिया, भ्रष्ट अफसर, वो सब लोग मिलकर के लूट रहे उसी दिन से। हालत यहाँ तक पहुँच गई, कई एक अफसर, दो दो आईएएस अफसर जेल में बंद है, कई एक दलाल, कई एक बिचौलिया जेल में बंद है। ईडी ने छापा मारा तो करोड़ों टका भी मिला। और उसके बाद hemant soren भी उस दलदल में फंसे हुए हैं, उनको छः छः बार ईडी वालों ने नोटिस दिया, लेकिन यहाँ से वहाँ भाग रहे हैं, कभी हाई कोर्ट तो कभी सुप्रीम कोर्ट, अब वो हाजिर नहीं हो रहे हैं। इससे बिल्कुल स्पष्ट है कि उन्होंने इन चार वर्षों के शासन में इन्होंने खूब लूटा है राज को, खूब गड़बड़ किया है। और इसलिए मैं तो कहता हूँ कि भाई hemant soren के राज्य में गड़बड़ ही गड़बड़ हुआ है।
सर, लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि सीएए एनआरसी को लेकर आप चाहते हैं कि संथाल परगना हो या फिर और भी एरिया हो Jharkhand के जहां पर सीएए एनआरसी लागू होना चाहिए, लेकिन इसी के साथ अब सवाल उठता है अवैध मजारों का, लव जिहाद का, धर्मांतरण का, इसको लेकर क्या सोचते हैं Jharkhand के लिहाज से?
देखिए, जिस प्रकार से Jharkhand में खास करके संथाल परगना का वो जो बेल्ट है, साहेबगंज और पाकुड़ जिला, आबादी का जो डेमोग्राफी जो बदली है अचानक, अब इतनी सारे लोग कहाँ से आ गए, धीरे धीरे फैलते चले गए, ज़मीन ले रहे हैं और उनको बसाया जा रहा है, उसको मतदाता बनाया जा रहा है। तो स्वाभाविक रूप से अगर उसको हमें ढूंढ निकालना है, वहाँ से उसको खोज निकालना है, तो फिर रास्ता क्या है, तरीका क्या है? तरीका तो एक ही है, वो है एनआरसी। अगर उस क्षेत्र में एनआरसी होगी तो ये पता चल जाएगा कब कौन कहाँ से आया है, बसा है और किसने उन लोगों को बसाया है, ये सारी चीज़ों के पता चल जाएगी।
सर, कहते हैं कि Jharkhand की अगर बात करनी हो तो जल जंगल जमीन को आप भूल नहीं सकते। आपके हिसाब से आदिवासियों के साथ सबसे ज्यादा लूटमार इस वक्त कौन कर रहा है?
देखिए, लूट तो खुद hemant soren ही कर रहा है, इन चार वर्षों में तो यही दिख रहा है। चारों तरफ वहाँ की जितना खनिज था, कोयला की लूट, बालू की लूट, पत्थर की लूट, आयरन ओर की लूट, लूट ही लूट है चारों तरफ। अभी भी साहेबगंज में जो पत्थरों की लूट हुई है तो उसका सीबीआई जांच चल रहा है।
और पूरे राज्य में आप इन चार वर्षों में देखें कितनी खदानों की लीज हुई है तो सब पता चल जाएगा। लीज हुआ नहीं, जिन लोगों का लीज था वो भी बेचारा लीगल वो काम नहीं कर पाया। जितने भी वहाँ काम चले, जितने भी पत्थर का खदानों के उत्खनन हुआ, सब इलीगल हुआ।
सर, अब सवाल ये उठता है कि शराब घोटाले की आप बातचीत करते हैं, सबसे ज़रूरी बात यह है कि hemant soren के लिहाज से अगर बात की जाए तो बार बार कहा जाता है ईडी हो या फिर सीबीआई हो, राजनीतिक मंशा के तहत ये सम्मन आ रहे हैं।
देखिए, हम तो वही कह रहे हैं ना कि राजनीतिक मंशा की करोड़ों टका कहाँ मिल रहा है, तो ईडी तो वहीं जाएंगे, इनकम टैक्स वाले वहीं जाएंगे जहाँ नोट का भंडार हो। पहले जब पूजा सिंघल के ठिकानों पर छापा मारा तो करोड़ों टका मिल गया, प्रॉपर्टीज भी कई मिल गए। जब और दूसरे आईएएस ऑफिसर के ठिकानों पर कई जगह छापा मारा तो कई सारे कागजातें मिले, कैसे हेर फेर hemant soren के कहने पर किया गया लोगों ने, यहाँ तक कि सेना की जमीनों तक नहीं छोड़ा गया। hemant soren ने पूरे Jharkhand में जितनी ज़मीन आज की तारीख में उन्होंने लीगल इलीगल उन्होंने ले रखा है, खरीद रखा है, जिसकी पूरी दस्तावेज आज शायद ईडी ईडी के पास होगी, तभी तो वो जा नहीं रहे, उनके यहाँ हाजिर नहीं हो रहे हैं। तो ये जल जंगल जमीन ये सब कुछ अगर लूटने का काम किसी ने किया है तो hemant soren के परिवार ने किया है।
सर, लेकिन वहीं अब कहते हैं कि नहले पे दहला, यानी कि धीरज साहू के प्रकरण को कैसे लेंगे, क्योंकि मामला दिल्ली में आता है, प्रधानमंत्री उस पूरे खबर को दो बार रीट्वीट भी करते हैं, यहाँ तक कि सेंट्रल के तमाम बड़े नेता बोलते हुए नजर आते हैं इस मामले को लेकर। और अभी भी क्योंकि जांच जारी है, पैसे पर पैसे नहीं बल्कि ये कहिए कि पूरा नया खजाना जो है देखने के लिए मिल रहा है, इसको लेकर क्या सोचते हैं?
देखिए, इतनी बड़ी रकम तो संभवतया कि आज तक नकदी कहीं नहीं मिला है, पहली दफ़ा मिला। कांग्रेस के सांसद राज्यसभा के सदस्य भी तीसरा बार है धीरज शाह हो गया। अगर हम किसी भी बिजनेसमैन से बात करते हैं तो कोई नहीं कहता है कि इतना नोट कोई रखता होगा नकदी। तब लगता है कि आखिर इतना नोट किसका है, तो निश्चित रूप से कांग्रेस पार्टी का हो सकता है या झारखंड मुक्ति मोर्चा का भी हो सकता है, क्योंकि उनके ठिकानों पर भी कई एक दिनों से इधर से उधर भाग रहा है, तो उनको लगता है कि आखिर ये पैसा कहाँ से आया है। तो इसलिए हमने कहा कि भाई ये तो कहीं ना कहीं उन्हीं लोगों का होगा पैसा, लेकिन जांच का विषय है।
सर, एक सबसे सब एक सबसे ज़रूरी सवाल, आपको देखा गया है कि आप इंडिया गठबंधन पर जो है कई बार बयान देते हुए नजर आते हैं, जेएमएम भी जो है गठबंधन की साथी है, क्या कहेंगे आप?
नहीं, कहना क्या है, वो गठबंधन क्या पहली दफ़ा हुआ तो नहीं है, पहले से ही चल रहा है इसे Jharkhand में तो।
बड़े भाई छोटे भाई की भूमिका की तैयारी कर रहे हैं।
नहीं, बड़े भाई और छोटे भाई के मतलब मेरा नहीं है, मेरा कहना है कि उनके गठबंधन कोई नहीं तो कुछ है नहीं। पहले वो यूपीए गठबंधन कहते थे, अब उन्होंने एनडीए गठबंधन किया।
क्या hemant soren अगर बीजेपी में आना चाहेंगे तो तैयार हैं आप?
और नहीं नहीं, अरे ऐसा करप्ट जिसकी बताइए, हमारे अटल जी कहते थे कि ऐसे करप्ट लोगों को तो चिमटा से भी छूना पसंद नहीं करेंगे। तो जिनकी करप्शन की चर्चा आज बच्चे बच्चों में है, पूरा देश जानता है, फिर उनके साथ उनको कैसे आदमी जोड़ सकता है।
तो चलिए, बाबूलाल मरांडी को आप सुन रहे हैं, झारखंड बीजेपी के बड़े नेता हैं और प्रदेश अध्यक्ष हैं और इस वक्त जो है पूरा झारखंड बीजेपी का जो है वो पूरा संभाल रहे हैं। और ऐसे में लव जिहाद हो, धर्मांतरण हो, सीए हो, एनआरसी हो या फिर घुसपैठ का मामला, उन तमाम मुद्दों पर बोलते हुए नजर आ रहे हैं। और वहीं दूसरी तरफ उनका ये कहना है कि hemant soren अगर बीजेपी में आना चाहेंगे भी तो वो उनको नहीं आने देना चाहेंगे। कैमरा पर्सन दुर्गेश के साथ मैं Bhavna, news 11 Bharat, Delhi.
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें bell icon. News 11 Bharat, सच है तो दिखेगा।